नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे new YouTube channel pilot Gopal official में। दोस्तों, पिछले video में बताए थे इंडियन railway के ग्रुप डी में कौन कौन सा पोस्ट होता है और उनका कौन कौन सा कार्य होता है। इसमें हम बताएंगे इंडियन railway के कौन कौन पोस्ट के लिए कितना salary मिलता है। सो video को अंत तक देखिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन के ऑल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग जानकारी सबसे पहले आपको मिलते रहें। दोस्तों, इस video में बात करेंगे इंडियन railway के ग्रुप डी कर्मचारी को Basic के साथ साथ कौन कौन सा allowance मिलता है और उनका लगभग मंथली salary क्या होता है। तो चलिए एक एक करके जानते हैं। तो सबसे पहले Basic, Basic इनका होता है अठारह हज़ार रुपया और allowances के रूप में पहला allowances है डीए, जिसे कि डियरनेस allowance भी कहते हैं। यह Basic का 31% होता है, यानी अठारह हज़ार का 31%, जिसको अगर कैलकुलेट किया जाए तो पाँच हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपया होता है, यानी डीए के रूप में इसे पाँच हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपया मिलता है। नेक्स्ट है एचआरए, जिसे कि हाउस रेंट allowance कहते हैं, जो कि घर के किराए के लिए मिलता है। दोस्तों, अलग-अलग सिटी के लिए इनका अलग-अलग रेट है, जैसे कि मेट्रो सिटी और नॉन मेट्रो सिटी और सिटी के लिए यह तीन कैटेगरी के होते हैं, एक्स, वाई और जेड। एक्स तरह के जो फैसिलिटी मिलता है वह मेट्रो सिटी के लिए होता है, जिसमें कि 27% मिलता है, और नॉन मेट्रो सिटी के लिए 18% यानी 18%, और रिमोट एरिया के लिए 9% यानी 9% मिलता है। अगर हम मेट्रो सिटी को लेकर के चलते हैं तो Basic का 27% देखा जाए तो कैलकुलेट करने पर निकलता है अड़तालीस सौ साठ रुपया। तो एचआरए के रूप में मेट्रो सिटी के कर्मचारी को अड़तालीस सौ साठ रुपया मिलता है। और नेक्स्ट है टीए, जिसे कि ट्रांसपोर्ट allowance कहते हैं। यह ड्यूटी पर आने और जाने के लिए किराए में जो खर्च होता है उनके लिए मिलता है, जिन्हें कि पर कर्मचारी को लगभग एक हज़ार रुपया मिलता है। और नेक्स्ट है एनडीए, जिसे कि नाइट ड्यूटी allowances कहते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि railway चाहे दिन हो या रात या चौबीसों घंटा चलती है, सो जो कर्मचारी रात में ड्यूटी करते हैं, यानी बाईस बजे से सुबह छः बजे तक, उनको अलग से नाइट ड्यूटी allowance दिया जाता है। नाइट ड्यूटी allowance यूनिट के हिसाब से मिलता है, छः घंटे का एक यूनिट होता है और एक यूनिट के हिसाब से उन्हें या मंथली के salary में ऐड कर दिया जाता है। तो एक, एक तरह से देखा जाए तो लगभग पंद्रह सौ रुपया नाइट ड्यूटी allowance के रूप में मिल जाता है।
नेक्स्ट है एन एच ए, जिसे कि नेशनल हॉलीडे अलाउंसेस कहते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि भारतीय रेल, चाहे वह दिवाली हो चाहे होली, चाहे ईद हो चाहे बकरीद, इनका चक्का कभी नहीं रुकता है। सो जो स्टाफ नेशनल हॉलीडे में ड्यूटी करते हैं उनको पर डे के हिसाब से तीन सौ चौरासी रुपया दिया जाता है। अगर हम एवरेज लेकर के चले तो मंथ में दो एन एच ए मानते हैं, तो दो एन एच के रूप में सात सौ अड़सठ यानी तीन सौ चौरासी गुना अगर दो करते हैं तो सात सौ अड़सठ रुपया एन एच ए के रूप में मिलता है। नेक्स्ट है टी ए, जिसे कि ट्रेवलिंग अलाउंस कहते हैं। ट्रेवलिंग allowance ग्रुप डी के कुछ कर्मचारी को बहुत ज़्यादा मिलता है तो कुछ को कम मिलता है। तो इस तरह से तो एवरेज के रूप में हम अठारह सौ पचास रुपया लेते हैं। तो इस तरह से अठारह सौ पचास रुपया सैलरी में जुड़ जाता है। नेक्स्ट है रिक्स अलाउंस, जो जैसे कि ट्रैक मैन, की मैन, जो कि ट्रैक में रिक्स वाला काम करते हैं उनको पर मंथ रिक्स अलाउंस दिया जाता है, जिनका कि रेट है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड पर मंथ, यानी सत्ताईस सौ रुपया उसके सैलरी में बेसिक के साथ साथ ऐड हो जाता है। और जो एनुअल ड्रेस अलाउंस मिलता है वह हर कर्मचारी को मिलता है और bonus हर कर्मचारी को मिलता है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे। ड्रेस अलाउंस और bonus को छोड़ दिया जाए तो एक ग्रुप डी कर्मचारी का ग्रोस सैलरी लगभग टोटल ऐड करने पर छत्तीस हज़ार दो सौ अंठावन रुपया होता है। अगर हम इंडियन रेलवे के ग्रुप डी कर्मचारी का ग्रोस सैलरी की बात करें तो लगभग पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में होता है। तो दोस्तों, इंडियन रेलवे का ग्रुप डी कर्मचारी का वेतन आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट video में इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।